प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार। गुरुकुल धाम के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक अभिनंदन है, अभिवादन है, स्वागत है। देखिए, आज की क्लास जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि राजस्थान सरकार ने जो right to health bill pass किया है उसको लेकर के हम जानेंगे कि स्वास्थ्य का अधिकार क्या है, इस बिल में क्या प्रावधान किए गए हैं और जो आपको ये पिक्चर दिखाई दे रही है उसमें जो विरोध हो रहा है, वर्तमान में सबसे ज़्यादा चर्चा का विषय बना हुआ है स्वास्थ्य का अधिकार। तो क्यों इसका विरोध हो रहा है, आम नागरिकों के लिए इस कानून में क्या प्रावधान किए गए हैं, स्वास्थ्य संबंधी लोगों का सरकार ने क्या ध्यान रखा है और क्या वो कमियां रही जिसको चलते इसका विरोध हो रहा है। यानी निजी अस्पतालों के डॉक्टर सभी हड़ताल पे हैं। इसके साथ साथ बात करें तो जो पब्लिक हॉस्पिटल के डॉक्टर हैं वो भी जो हैं वो हड़ताल पे जाने की बात कर रहे हैं। तो ऐसा क्या है इस बिल में, क्या प्रावधान है, स्वास्थ्य का अधिकार है क्या, इन सभी चीज़ों पे, इन सभी बातों पे आज की क्लास में हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले देखिए, स्वास्थ्य का अधिकार हम अगर भारतीय संविधान की दृष्टि से देखें या मैं कहूँ राजनीतिक विज्ञान की दृष्टि से देखें तो सबसे पहले हमें जानना है कि ये स्वास्थ्य का अधिकार कौन से अनुच्छेद से संबंधित है, क्या ये हमारे मौलिक अधिकारों से संबंधित है, क्या ये हमारे नीति निर्देशक तत्वों से भी संबंधित है। तो इसके बारे में थोड़ी सी हम पहले चर्चा करते हैं, उसके बाद में विस्तृत रूप में आज इस टॉपिक का हम अध्ययन करेंगे। और मुझे लगता है कि ये पूरी क्लास होने के बाद स्वास्थ्य का अधिकार है उसको जब आप इस क्लास को पूरी देख लेंगे तो मुझे नहीं लगता कि कहीं और आपको इस अधिकार के बारे में जानकारी जो है वो प्राप्त करने के लिए कहीं और जुटना पड़ेगा। मैं ये नहीं कहता कि हमने इस क्लास में सब कुछ वो जो है जानकारियां उपलब्ध करवा दी है, लेकिन अधिकांशतः एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और स्वास्थ्य का अधिकार जो आम नागरिक को जानना है उसके बारे में जो सारी जानकारियां हैं इस क्लास में आज आपकी क्लियर होने वाली है। तो सबसे पहले देखिए, स्वास्थ्य का अधिकार जो है, अधिकार आप जानते हैं कि हमें संविधान है वो 6 प्रकार के मौलिक अधिकार जो है वो उपलब्ध करवाता है और उनमें से ही एक जो अधिकार है बच्चों वो है स्वतंत्रता का अधिकार। ये जो स्वतंत्रता का अधिकार है, ये स्वतंत्रता का अधिकार हमारे संविधान में हमें अनुच्छेद 19 से 22 तक जो है वो उपलब्ध करवाया गया। देखिए, मैं मौलिक अधिकारों की बात करूं तो बच्चों मौलिक अधिकार जो है वो हमें अनुच्छेद 12 से 35 तक जो है वो संविधान में भाग 3 में दिए गए हैं। उनमें से ही एक अधिकार है, वो है स्वतंत्रता का अधिकार, जो कि हम चर्चा कर रहे हैं 19 से लेकर के 22। 19 से 22 में जब हम स्वतंत्रता के अधिकार पढ़ते हैं, वहां एक अनुच्छेद आता है, अनुच्छेद 21, जो आप सभी लोग जानते भी हैं, राइट टू लाइफ या मैं कहूँ जीवन जीने का अधिकार जो है वो हमें अनुच्छेद 21 देता है। तो ये जो जीवन जीने का अधिकार है बच्चों, जीवन जीने के अधिकार में बहुत सी बातें जो हैं वो शामिल होती हैं और स्वास्थ्य से वो कैसा जुड़ा हुआ है तो मैं आपको सीधा सा ही बता दूं। ये जो आप देख पा रहे हैं राइट to health, यानी स्वास्थ्य का जो अधिकार है वो अधिकार अनुच्छेद 21 से जुड़ा हुआ है। अब आप सोचेंगे सर कैसे जुड़ा हुआ है, तो सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्णय दिया था 1996 में, 1996 में सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्णय दिया और उसमें कहा, मोहिंदर सिंह चावला बनाम पंजाब राज्य अदर नाम से ये केस है वो जाना जाता है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये जो स्वास्थ्य का अधिकार है वो अनुच्छेद 21 के तहत जो है जीवन जीने के अधिकार में शामिल है। अब हम बात करते हैं स्वास्थ्य के अधिकार को लेकर के राजस्थान सरकार ने जो बिल पास किया है उसके ऊपर विरोध क्यों हो रहा है। इससे पहले मैं एक निर्णय की और चर्चा करना चाहूंगा यहाँ, वो भी 1996 का ही है बच्चों, 1996 का, और वो निर्णय है पश्चिम बंगाल खेत मजदूर समिति के नाम से जाना जाता है, खेत मजदूर समिति। इस निर्णय में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि भाई स्वास्थ्य का जो अधिकार है वो हर व्यक्ति को स्टेट जो है उसकी ड्यूटी है कि वो प्रोवाइड करवाए। तो इसका मतलब ये अब क्लियर हो गया कि ये जो स्वास्थ्य का अधिकार है वो हमारे स्वतंत्रता के अधिकार अनुच्छेद 21 के तहत आता है। अब हम बात करते हैं कि भाई फिर इसका विरोध क्यों हो रहा है। भाई हर व्यक्ति को अच्छा स्वास्थ्य है मिले और इसके लिए सरकार है वो कुछ प्रावधान करे, और इसी को लेकर के राजस्थान सरकार ने जो प्रावधान किया है, एक बात बता दूं बच्चों, ये भारत का पहला राज्य है जहां पर स्वास्थ्य का अधिकार जो है उसकी गारंटी दी गई है। तो भारत का पहला राज्य जो है वो राजस्थान बना है, फर्स्ट स्टेट बना है इंडिया का राजस्थान, जिसने स्वास्थ्य का अधिकार लोगों को दिया है। ये चीज भी साथ में मैं क्लियर कर दूं कि सर क्या केंद्र सरकार में भी ऐसा कोई प्रावधान है, तो अभी तक केंद्र सरकार में इस प्रकार का प्रावधान नहीं है जैसा कि राजस्थान सरकार ने एक बिल पास कर करके दिया है। हालांकि केंद्र सरकार भी ऐसा कर सकती है। तो ये तो बात थी कि ये अनुच्छेद 21 के तहत आता है। फिर एक थोड़ी सी चर्चा और कर लेते हैं कि नीति निर्देशक तत्वों में आर्टिकल 38 की मैं बात करूं, आर्टिकल 39 की करूं, आर्टिकल 43 की करूं, आर्टिकल 47 की करूं, तो ये वो अनुच्छेद हैं जहां पर कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि सर ये भी लोक कल्याण और स्वास्थ्य से जुड़े हुए हैं। तो ये जो स्वास्थ्य का अधिकार है वो नीति निर्देशक तत्व में जो हमें संविधान के भाग 4 में अनुच्छेद 36 से 51 तक जो नीति निर्देशक तत्व प्रोवाइड करवाए गए हैं उसके तहत भी 38, 39, 43 और 47 के तहत जब हम इनको देखते हैं तो बच्चों ये भी अच्छे स्वास्थ्य की बात करते हैं, लोक कल्याण की बात करते हैं। अब हम बात करते हैं कि सर फिर ये जो हमें स्वास्थ्य का अधिकार मिला है उस अधिकार के तहत क्या वो आम लोगों के लिए अच्छा है? निश्चित सी बात है, स्वास्थ्य का अधिकार मिला है तो स्वास्थ्य का अधिकार में देखिए आपातकालीन जो सेवाएं हैं, ओपीडी जो है, आईपीडी जो सेवाएं हैं वो निःशुल्क उपलब्ध करवाई गई है। इसके साथ साथ इसमें प्रावधान किया गया है कि अगर कोई व्यक्ति, किसी व्यक्ति की दुर्घटना होती है और उस व्यक्ति को हॉस्पिटल तक पहुंचाया जाता है तो पहुंचाने वाले व्यक्ति को 5000 रुपये की जो इनाम की राशि है वो भी जो है वो सरकार उपलब्ध करवाएगी। तो सारी सुविधाएं जो है वो निःशुल्क उपलब्ध सरकार के द्वारा इस अधिकार के तहत करवाई जाएगी। थोड़ी से इसके बच्चों इस अधिकार के बैकग्राउंड की हम चर्चा करें तो देखिए सितंबर 2022 में ये जो है वो बिल रखा जाता है, ठीक है। हालांकि विपक्ष के विरोध के कारण और डॉक्टर्स के विरोध के कारण, और विरोध इस बात का था कि इसमें कुछ सुधार किया जाए, आपातकालीन सेवाएं जो हैं उसकी व्याख्या की जाए, परिभाषित किया जाए कि कौन सी सेवाएं आपातकालीन सेवाओं के तहत होगी। तो ये निजी जो अस्पतालों के डॉक्टर्स हैं उनके द्वारा विरोध किया जा रहा था, तो इसके चलते ये आगे नहीं बढ़ पाया। लेकिन 21 मार्च को इस बिल को पास कर दिया गया और पास करने के बाद आप देख रहे हैं 21 मार्च के बाद जो है विरोध प्रदर्शन हो रहा है। तो आज की क्लास में हम डिटेल से इसी के बारे में जानेंगे। तो स्वास्थ्य का अधिकार क्या है, स्वास्थ्य के अधिकार से तो सरकार को वर्तमान में किन परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, डॉक्टर्स इनका विरोध क्यों कर रहे हैं, आम नागरिकों को इसके बारे में जो है इस अधिकार से क्या सुविधाएं मिलेगी, इन सभी चीज़ों की आइए हम डिटेल से चर्चा करते हैं। तो इसी के साथ हम आगे बढ़ते हुए स्वास्थ्य के अधिकार के बारे में जानते हैं। तो देखिए राजस्थान के प्रत्येक नागरिक को किसी भी सार्वजनिक स्वास्थ्य, राजस्थान के प्रत्येक नागरिक को किसी भी सार्वजनिक स्वास्थ्य संस्थान, स्वास्थ्य देखभाल प्रतिष्ठान और नामित स्वास्थ्य देखभाल केंद्रों पर आवश्यक शुल्क या शुल्क के पूर्व भुगतान के बिना आपातकालीन उपचार और देखभाल का अधिकार होगा। ये है स्वास्थ्य का अधिकार। देखिए यहाँ एक चीज और क्लियर कर देता हूँ बच्चों, इसमें निजी जो अस्पताल है वो 50 बेड से ऊपर के जो अस्पताल है उसको शामिल किया गया।
तो यानी निजी और सार्वजनिक सभी प्रकार के अस्पतालों में जो है लोगों को मुफ्त में, फ्री में इलाज है वो राजस्थान सरकार देने की बात कर रही है। देखिए 21 मार्च को विधानसभा में जो बिल है ये पास होता है। इससे पहले थोड़ी सी और चर्चा कर लेते हैं, हम स्वास्थ्य के अधिकार के बारे में जान रहे थे। तो 21 मार्च को ये विधानसभा में बिल पास हुआ था और विरोध और हो हल्ला के बीच राजस्थान विधानसभा में राइट टू हेल्थ या मैं कहूँ स्वास्थ्य के अधिकार बिल को 21 मार्च को पास कर दिया गया था। और इसी के साथ राजस्थान, ये बड़ी मैं कहूँ सबसे इम्पोर्टेंट बात इस बिल की यही है कि ये राजस्थान देश का प्रथम ऐसा राज्य बना है जहाँ राइट to health bill पारित हुआ है। तो कंपटीशन की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए सबसे अगर कोई इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इसमें तो वो यही है कि राजस्थान देश का कौन सा राज्य बना, तो राजस्थान देश का फर्स्ट स्टेट बना है जिसने राइट to health bill जो है वो पारित किया। तो इसके साथ सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटल इलाज से अब मना नहीं कर सकेंगे, यहाँ के हर व्यक्ति को इलाज की गारंटी मिलेगी। इसके साथ साथ राजस्थान का जो राइट to health bill है वो है क्या, इसके बारे में जान लेते हैं हम बच्चों। तो देखिए अस्पतालों में उपचार के लिए मरीजों को मना नहीं किया जा सकता, यानी प्राइवेट हॉस्पिटल भी अब मना नहीं कर सकते उपचार के लिए, इसलिए राइट to health विधेयक लाया गया। इसके अंतर्गत इमरजेंसी में इलाज का खर्चा संबंधित मरीज द्वारा वहन नहीं करने की स्थिति में भरपाई राज्य सरकार करेगी। अगर कोई व्यक्ति इमरजेंसी में और इलाज जो है उसका हो रहा है और उसका के पास पैसे नहीं है, वो भरपाई नहीं कर सकता, तो राज्य सरकार जो है वो भरपाई करेगी। यानी सीधी सी बात करें तो निजी अस्पतालों को राज्य सरकार के द्वारा जो है वो पैसा दिया जाएगा। राइट to health bill, देखिए इंपॉर्टेंट बात है कि राइट to health जो बिल है वो 2018 के जो विधानसभा के चुनाव हुए थे राजस्थान विधानसभा के, उनमें जो अभी कांग्रेस की सरकार है उसने एक चुनावी वादा किया था, उनमें से ये भी एक वादा था। चुनावी घोषणा पत्र आपको पता है, चुनावी घोषणा पत्र में एक मुख्य बिंदु था वो स्वास्थ्य का अधिकार को लेकर के भी कांग्रेस ने बात कही थी। और वित्त वर्ष की बात करें तो 2022-23 में मुख्यमंत्री जो अशोक गहलोत है उन्होंने बिल को लाने की घोषणा की। इसके मुताबिक सितंबर 2022 में विधेयक को विधानसभा में पेश किया गया, लेकिन अनिवार्य और मुफ्त जो है आपातकालीन उपचार के प्रावधान सहित कई अन्य कारणों से ये आगे नहीं बढ़ पाया। जैसा कि मैंने आपको बताया है, इसका विरोध हो रहा था और विरोध के चलते एक बार सरकार ने सोचा कि हमें भी एक बार थोड़ा सा जो है इसके बारे में गहन विश्लेषण करना चाहिए और इसके बाद ही इस बिल को जो है पास किया जाना चाहिए, तो वो आगे नहीं बढ़ पाया और भारी विरोध के चलते ये प्रवर समिति को भेजा गया और अब चालू बजट सत्र में मंगलवार को इसे पारित कर दिया गया है। तो ये था स्वास्थ्य का अधिकार बिल।
अब आगे हम बात करते हैं इस बिल से लोगों को क्या मिलेगा, भाई आम नागरिक को इससे क्या फायदा मिलेगा, उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, राइट to health विधेयक के तहत राज्य स्वास्थ्य प्राधिकरण लॉजिस्टिकल शिकायत का भी गठन किया गया है। तो एक राज्य स्तर पर स्वास्थ्य प्राधिकरण लॉजिस्टिक शिकायत का गठन किया जाएगा। इसके साथ साथ जिला स्तरीय प्राधिकरण का भी प्रावधान जो है वो इसमें किया गया है। इसके साथ हम बात करें तो बड़े अस्पतालों को राज्य सरकार द्वारा रियायती दर पर जमीनें उपलब्ध करवाई गई है। इन अस्पतालों को राइट to health विधेयक के अंतर्गत जोड़ने का प्रावधान भी किया गया। इसके साथ साथ देखिए, इस बिल में राज्य के निवासियों के लिए कुछ अधिकार देने के प्रावधान किए गए हैं। मुख्य रूप से मैं बात करूं तो लगभग 20 अधिकारों की बात की गई है। इनमें से भी मुख्य क्या है उनके बारे में हम जानते हैं। तो सबसे पहला जो है बच्चों वो देखिए, निवासियों को स्वयं को स्वस्थ बनाए रखने के लिए जानकारी लेने का अधिकार है। तो स्वस्थ बनाए रखने के लिए जानकारी है वो नागरिक ले सकता है, इस अधिकार की बात की गई है। निर्धारित सभी सार्वजनिक स्वास्थ्य संस्थानों में मुफ्त परामर्श, परामर्श के साथ साथ दवाइयाँ, उपचार, आपातकालीन परिवहन, हम कह सकते हैं कि एम्बुलेंस सुविधाएं उपलब्ध करवाई जाएगी और आपातकालीन देखभाल का अधिकार भी जो है वो नागरिकों को दिया जाएगा। इसके साथ साथ निवासियों को अधिसूचित सभी सार्वजनिक अस्पतालों में सर्जरी के लिए मुफ्त किफायती देखभाल का अधिकार जो है वो इसके तहत दिया गया। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं हम। चिरंजीव योजना के तहत कवर किए गए निवासियों को बीमा योजना के तहत सूचीबद्ध अस्पतालों के माध्यम से बीमा योजना के तहत मुफ्त सेवाओं का लाभ उठाने का अधिकार है। और एक ये जो पॉइंट है इसका जो विरोध भी हो रहा है डॉक्टर्स के द्वारा, वो ये कह रहे हैं कि जब आपने चिरंजीव योजना के माध्यम से और लोगों को फ्री में इलाज देने की बात कही गई है और लोग इलाज करवा रहे हैं, तो अब आप क्यों इस राइट to health को लेकर के आए हैं? तो कहीं ना कहीं ये भी जो बिंदु है, ये जो अधिकार है, इसको लेकर के भी डॉक्टर्स जो है वो विरोध कर रहे हैं। और इसके साथ साथ दूसरा उनका विरोध करने का कारण ये है, वो ये कह रहे हैं कि आप ये थोड़ा सा परिभाषित कीजिए कि आपातकालीन सेवाएं कौन सी होगी, निजी अस्पताल है वो कौन सी सेवाएं उपलब्ध करवा पाएंगे, और अगर ऐसे ही अगर फ्री में सेवाएं उपलब्ध करवा पाए तो निजी अस्पताल है वो तो बंद हो जाएंगे फिर। तो इस कारण से जो है वो विरोध हो रहा है। अगले अधिकार की तरफ हम बढ़ते हैं बच्चों। भूमि आवंटन के माध्यम से स्थापित निजी चिकित्सालयों में रियायती दरों पर निःशुल्क सेवाएं जो प्राप्त करने का अधिकार होगा। इसके साथ साथ नागरिकों को सभी स्वास्थ्य देखभाल प्रतिष्ठानों द्वारा सार्वजनिक या निजी उचित रेफरल परिवहन का अधिकार जो है वो दिया गया है। इसके साथ साथ चिकित्सक के परामर्श के बाद भी रोगी के चले जाने की स्थिति में ट्रीटमेंट समरी लेने का अधिकार है, यानी वो उसके बारे में जानने का अधिकार भी रखता है। इसके साथ साथ सेवाओं का लाभ उठाने के बाद हुई किसी भी शिकायत के मामले में सुनवाई का भी अधिकार जो है वो उसे दिया गया।
अगले अधिकार की बात करें तो बच्चों, प्रत्येक स्वास्थ्य केंद्र से भुगतान बाकी होने के बावजूद, ये बहुत अच्छा पॉइंट है बच्चों, यानी कोई व्यक्ति अगर जो है भुगतान नहीं कर पा रहा है तो उसके परिवार के सदस्य या अधिकृत व्यक्ति को अगर उसकी डेथ हो जाती है तो उसके शव को प्राप्त करने का अधिकार होगा। तो ये जो अधिकार है वो इसके तहत मुख्य रूप से दिए। अब हम बात करते हैं कि फिर इसका विरोध क्यों हो रहा है। तो आइए, क्यों हो रहा है इसका विरोध? तो स्वास्थ्य का अधिकार कानून के तहत प्राइवेट अस्पताल इलाज के लिए बाध्य हो जाएंगे। देखिए, वो इलाज के लिए बाध्य हो जाएंगे। कोई भी जब कानून बनेगा तो आपको जाहिर सी बात है, अधिनियम बना है, बिल पास हुआ है, वो इलाज के लिए बाध्य हो जाएंगे। नया कानून आने के बाद निजी अस्पताल बिना किसी पेमेंट के इलाज के लिए बाध्य हो जाएंगे। और सबसे बड़ी बात तो यही है जिस कारण विरोध हो रहा है कि बिना पेमेंट लिए, यानी जो व्यक्ति है उसको आप आपातकालीन सेवाएं दे रहे हैं और वो पेमेंट नहीं कर पा रहा है, फिर भी आपको उसका इलाज करना पड़ेगा। और सबसे बड़ी बात इसमें, दुर्घटना अगर किसी की हो जाती है तो दुर्घटना के समय पहले क्या होता था कि निजी अस्पताल वाले मना कर देते थे, बहुत सारे सार्वजनिक अस्पताल वाले भी मना कर देते थे कि जब तक जो है पुलिस कार्रवाई नहीं होगी तब तक हम जो है इसका इलाज नहीं करेंगे। कई बार ऐसा होता था कि जो व्यक्ति जिसकी दुर्घटना हुई है उसकी मृत्यु भी हो जाती थी। तो यहाँ ये कहा गया कि अब आपको जो है वो पुलिस कार्रवाई से दूर रहते हुए पहले उसका इलाज करना। तो एक विरोध का यह भी कारण है कि किसी पेमेंट के इलाज के लिए बाध्य हो जाएंगे, यानी बिना किसी पेमेंट के इलाज के लिए बाध्य हो जाएंगे। इसी कारण निजी अस्पतालों के डॉक्टर इस बिल को के जो है विरोध में उतर आए। देखिए, मैं ये भी नहीं कहूंगा गलत हो रहा है। लोकतंत्र में सब लोगों का अपनी बात रखने का अधिकार होता है और भारत एक लोकतांत्रिक देश है, भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है। तो लोकतंत्र में देखिए विरोध प्रदर्शन होते हैं, लोगों को आंदोलन करने का अधिकार है, तो वो अपनी बात रख रहे हैं। वो बात सरकार माने या न माने ये सरकार के ऊपर निर्भर है। डेविड ईस्टन का एक आउटपुट इनपुट मॉडल है पॉलिटिकल साइंस में, और आउटपुट इनपुट मॉडल में डेविड ईस्टन ये कहते हैं कि हम जिस पर्यावरण में रहते हैं, जिस एनवायरनमेंट में हम रह रहे हैं, पर्यावरण से मांगे उठती हैं और मांगे अगर समर्थन ज़्यादा है तो हो सकता है कि उसी के आधार पे जो है वो निर्णय होते हैं, नीतियाँ बनती हैं। तो देखिए, विरोध करने का अधिकार है, तो डॉक्टर विरोध कर रहे हैं तो ये भी लोकतंत्र में अधिकार है। हम ये नहीं कह सकते कि ये गलत हो रहा है, हालांकि वो अपनी बात रख रहे हैं, ठीक है, बात रखने का हर एक व्यक्ति को अधिकार। आइए आगे जानते हैं हम इसका विरोध क्यों हो रहा है। जानिए बिल में जिन पर विवाद हुआ ऐसे क्या प्रावधान है, क्यों विवाद हुआ। तो नंबर एक हम बात करते हैं right to health bill.
आपातकाल में यानी इमरजेंसी के दौरान निजी अस्पतालों को निःशुल्क इलाज करने के लिए बाध्य किया गया। तो जैसा कि हम बात कर रहे थे, सबसे बड़ा विरोध का ये कारण है। दूसरा, मरीज के पास पैसे नहीं है तब भी उसे इलाज के लिए इनकार नहीं किया जा सकता। निजी अस्पताल के डॉक्टरों का कहना है कि इमरजेंसी की परिभाषा और इसके दायरे को तय नहीं किया गया। पहले आप परिभाषा को तय करें, इमरजेंसी में कौन सी सेवाएं आएंगी, इमरजेंसी में किन किन का इलाज किया जाएगा, ये आप परिभाषित करें। तो ये डॉक्टरों का कहना है। हर मरीज अपनी बीमारी को इमरजेंसी बताकर निःशुल्क इलाज लेगा तो अस्पताल वाले अपने खर्चे कैसे चलाएंगे? वो कहना है कि हमें ऐसे भी बहुत सारे खर्चे होते हैं, कितने सारे कर्मचारी रखने होते हैं, हॉस्पिटल पे कितना खर्चा आता है, और जब हम ऐसे निःशुल्क में इलाज करने लगे तो हम हर एक आम नागरिक जो है वो इमरजेंसी बता करके इलाज करवा लेगा, तो हम अपने खर्चे कैसे चला पाएंगे? तो ये भी एक विरोध का कारण है। दूसरा कारण हम जानते हैं बच्चों, Right to health bill में राज्य और जिला स्तर पर प्राइवेट अस्पतालों के महंगे इलाज और मरीजों के अधिकारों की रक्षा के लिए प्राधिकरण का गठन प्रस्तावित है, जैसा कि हम चर्चा कर रहे थे। निजी अस्पतालों के डॉक्टरों का कहना है कि प्राधिकरण में विषय विशेषज्ञों को शामिल करना चाहिए ताकि अस्पताल की परिस्थितियों को समझते हुए तकनीकी इलाज प्रक्रिया को समझ सके। अगर विषय विशेषज्ञ नहीं होंगे तो प्राधिकरण में पदस्थ सदस्य निजी अस्पतालों को ब्लैकमेल करेंगे, इससे भ्रष्टाचार बढ़ेगा। ये भी बात है कि आप जो प्राधिकरण गठित कर रहे हैं उस प्राधिकरण में कोई ऐसा व्यक्ति हो जो कम से कम इसके बारे में जानकारी रखता हो, विषय विशेषज्ञ हो, यानी कोई ऐसा डॉक्टर हो जो विषय विशेषज्ञ हो जो अच्छे से जो है स्वास्थ्य सेवाओं के बारे में जानकारी रखता हो। अगर आपने ऐसे ही प्राधिकरण में लोगों को बैठा दिया, या मैं कहूं सीधा ही पॉलिटिकल लोगों को ला करके रख दिया या लोकल लीडर को ला करके रख दिया, हालांकि इस पे गहन चर्चा हम लोग करेंगे, लेकिन उनका कहना है कि विषय विशेषज्ञ हो ताकि वो समझ पाए, निजी अस्पतालों के हित के बारे में भी वो जान पाए और सरकार के हित के बारे में भी वो जान पाए। तो ऐसे व्यक्ति का जो है वो आप लोग क्या करें, इस प्रक्रिया में जो है प्राधिकरण में हम कह सकते हैं कि इसको पदस्थ किया जाए। नंबर 3 हम बात करते हैं बच्चों, Right to health bill में यह भी प्रावधान है कि अगर मरीज गंभीर बीमारी से ग्रसित है और उसे इलाज के लिए किसी अन्य अस्पताल में रेफर करना है तो एम्बुलेंस की व्यवस्था करना अनिवार्य है, यानी ये भी फ्री में उपलब्ध करवाई जाएगी। इस नियम पर निजी अस्पतालों के डॉक्टर का कहना है एम्बुलेंस का खर्चा कौन वहन करेगा भाई, खर्चा कौन वहन करेगा, इसको भी परिभाषित करें आप। अगर सरकार भुगतान करेगी तो इसके लिए क्या प्रावधान है यह भी स्पष्ट किया जाए, तो ये मांग हो रही है। अगला हम बात करते हैं number 4, right to health bill में निजी अस्पतालों को भी सरकारी योजना के अनुसार सभी बीमारियों का इलाज निःशुल्क करना है। निजी अस्पतालों के डॉक्टर का कहना है कि सरकार अपनी वाहवाही लूटने के लिए सरकारी योजना को निजी अस्पतालों पर थोप रही है। सरकार अपनी योजनाओं को सरकारी अस्पतालों के जरिए लागू कर सकती है? इसके लिए प्राइवेट अस्पतालों को बाध्य क्यों किया जा रहा है? योजना के पैकेज अस्पताल में इलाज और सुविधाओं के खर्चे के मुताबिक नहीं है। ऐसे में इलाज का खर्च कैसे निकालेंगे? इससे या तो अस्पताल बंद हो जाएंगे या फिर ट्रीटमेंट की क्वालिटी पर असर पड़ेगा। तो सीधी सी बात करें, वो कह रहे हैं कि ऐसे तो जो छोटे अस्पताल हैं वो तो बर्बाद हो जाएंगे, इसलिए सीधा सा जो असर है वो अस्पताल पे पड़ेगा, तो इसके तहत कोई प्रावधान किया जाए। अगली नंबर 5 बात करते हैं, दुर्घटना में घायल मरीज, ब्रेन हेमरेज, हार्ट अटैक से ग्रसित मरीजों का इलाज हर निजी अस्पताल में संभव नहीं है। ये भी बात सही, हर अस्पताल में तो संभव नहीं है, क्योंकि वहां जो डॉक्टर हैं जरूरी थोड़ी है कि वो ब्रेन हेमरेज और हार्ट अटैक का इलाज कर पाए। मल्टी स्पेशलिस्ट जो हॉस्पिटल है वहीं लागू होना चाहिए, सीधी सी बात ये उनका कहना। तो मरीजों का इलाज हर निजी अस्पताल में संभव नहीं है, ये मामले भी इमरजेंसी इलाज की श्रेणी में नहीं आते। ऐसे में निजी अस्पताल इन मरीजों का इलाज कैसे कर सकेंगे? इसके लिए सरकार को अलग से स्पष्ट नियम बनाने चाहिए, ये भी कहना है। इसके साथ साथ बात करें अगले पॉइंट की, दुर्घटना में घायल मरीज को अस्पताल पहुंचाए जाने वालों को 5000 रुपए प्रोत्साहन राशि देने का प्रावधान है। दूसरी तरफ अस्पताल वालों को पूरा इलाज निःशुल्क करना होगा, ऐसा कैसे होगा, ये कहना है निजी अस्पतालों को डॉक्टर। एक तरफ तो आप उनको प्रोत्साहन राशि दे रहे हो 5000 और दूसरी तरफ निजी अस्पतालों से आप फ्री में इलाज कर रहे हो, ऐसा कैसे संभव? अगले पॉइंट्स की बात करते हैं। डॉक्टरों का कहना है कि अस्पताल खोलने से पहले 48 तरह की NOC लेनी पड़ती है। इसके साथ ही हर साल रिन्यूअल फीस, स्टाफ की तनख्वाह, अस्पताल के रख रखाव पर लाखों रुपए खर्च होता है। अगर सभी मरीजों का पूरा इलाज मुफ्त में करना होगा, अस्पताल अपना खर्चा कैसे निकालेंगे? ऐसे में अगर right to health bill को जबरन लागू किया गया तो निजी अस्पताल बंद होने की कगार पर पहुंचे जाए। आगे चर्चा करते हैं स्वास्थ्य का अधिकार और इसके बारे में सरकार का क्या कहना है। तो देखिए, सरकार का जो कहना है, जोधपुर में मीडिया से बात करते हुए सीएम अशोक गहलोत ने Right to health bill को लेकर के अपना रुख साफ कर दिया था। और क्या रुख रहा उनका, उन्होंने कहा इस बिल से आम जनता और डॉक्टर दोनों का ही फायदा है। उन्होंने साफ कर दिया कि भाई डॉक्टरों के लिए भी ये फायदेमंद है और आम नागरिक के लिए तो है ही। डॉक्टरों को भी बिल में सरकार का साथ देना चाहिए, इस तरह विरोध नहीं करना चाहिए। बाकी जो भी समस्याएं हैं उन्हें बैठकर सुलझाया जा सकता है। वो जो है मीडिया के माध्यम से अशोक गहलोत ने ये बात रखी कि भाई जो भी समस्याएं आ रही हैं डॉक्टर्स आए, उनका स्वागत, बैठ करके हम समाधान करेंगे, लेकिन इस प्रकार से विरोध नहीं करना चाहिए। जनता के कल्याण के लिए सरकार जो है वो काम कर रही है। और पब्लिक वेलफेयर की जहाँ बात आती है वहाँ देखिए डॉक्टर्स के का हित भी नहीं हो रहा है यहाँ, तो उनका भी फायदा है, ऐसा कहना है सीएम अशोक गहलोत। आइए आगे बढ़ते हैं बच्चों।
अब देखिए प्राइवेट हॉस्पिटल पर ये हो सकती है कार्रवाई, अगर right to health bill private hospital वाले लागू नहीं करते, नहीं मानते, तो उनके क्या कार्रवाई हो सकती है, इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो देखिए राज्य सरकार ने अधिकांश बड़े और मीडियम अस्पतालों को रियायती दर पर जमीन आवंटित कर रखी है, उनका आवंटन निरस्त करने का अधिकार सरकार के पास है। नंबर 1। नंबर 2 हम बात करें निजी अस्पताल की बिल्डिंग संबंधित नगरीय विकास, जिसमें नगर पालिका, नगर निगम या यूआईटी या विकास प्राधिकरण से बिना अप्रूव करवाए बनी है, उन इमारतों को सील किया जा सकता है, ये भी अधिकार सरकार के पास है। जिन अस्पताल संचालकों की बिल्डिंग परिसर में पार्किंग और फायर फाइटिंग की सुविधा नहीं है, उनको भी सील किया जा सकता है या पेनल्टी लगाई जा सकती है। इसके साथ साथ और क्या कार्रवाई कर सकती है, तो नगर पालिका और नगर निगम इन अस्पताल से नॉर्मल रेट पर नगरीय विकास कर, यूडी टैक्स कहते हैं जिसको, वसूलता है, उसे सरकार कॉमर्शियल रेट पर भी वसूल कर सकती है। इसके साथ साथ जिन अस्पतालों ने अप्रूव नक्शे से अलग अवैध निर्माण कर लिया, उस अवैध निर्माण को तोड़ने की कार्रवाई भी सरकार कर सकती है। अब हम बात करते हैं कि भाई ये तो Right to health में जो है वो कवर क्या होगा, उसके बारे में आइए चर्चा करते हैं। तो Right to health में बायो टेररिज्म यानी जैव आतंकवाद, बायोटेक्नोलॉजी, नेचुरल बायोलॉजिकल खराबी पैदा करने वाले या बायोलॉजिकल वेपन जैसे बैक्टीरिया, वायरस, जहरीले तत्व, बायो प्रोडक्ट से होने वाले नुकसान भी कवर होंगे। Number 1। Number 2, chemical attack, natural horror, प्राकृतिक विभीषिका, परमाणु हमला या दुर्घटना, प्रभावित आबादी की बड़ी तादाद में मौत, जनहानि, प्रभावित आबादी के लंबे समय के लिए प्रभाव या गंभीर रूप से अक्षम होने, वायरल या जहरीले तत्वों गैसों का फैलना और उससे होने वाले जोखिम शामिल इसमें किए गए। इसके साथ साथ एपिडेमिक यानी महामारी के दौरान Right to health प्रदेश के लोगों के स्वास्थ्य को इलाज का सुरक्षा कवच होगा। मेडिकल एंड हेल्थ के किसी भी method, reproductive health, emergency medical treatment, diagnosis, nursing, rehabilitation, health recovery, research, जांच, उपचार, प्रोसीजर्स और अन्य सर्विसेज। इसके साथ साथ सभी तरह के गवर्नमेंट और प्राइवेट इंस्टीट्यूट, फैसिलिटी, बिल्डिंग, जगह या उसका पार्ट इसमें शामिल है। इसके साथ साथ चलाए जा रहे संस्थान, फंडेड और कंट्रोल्ड इंस्टीट्यूट इसमें शामिल होंगे। इसके साथ हेल्थ सर्विस प्रोवाइडर में health science doctors, nurse, paramedical staff, social workers, specialised health provider, nursing, rehab, health recovery, treatment और दूसरी स्वास्थ्य सेवाएं भी शामिल।
Law, policy, programme, project, technology, नुकसान पहुंचाने वाली एक्टिविटीज की पहचान करने, प्रिडिक्शन करने, एनालिसिस और इवैल्यूएशन करना, संभावित प्रभावों को कम करने के लिए प्रोसीजर, मेथड्स और साधनों का कोऑर्डिनेशन इसमें शामिल रहेगा। इसके साथ साथ इलाज के खर्चे, जोखिम, विकल्प को भी इसमें शामिल किया गया। Right to health में लोगों को क्या सुविधाएं मिलेंगी, इस पे हम चर्चा करते हैं। हालांकि अब तक आप जान चुके होंगे कि right to health bill क्या है, लोगों के लिए किस प्रकार से फायदेमंद है, क्यों इसका विरोध हो रहा है, विरोध के क्या कारण है, ठीक है। तो आइए फिर भी एक बार दोबारा हम इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं थोड़ी सी कि राइट to health से लोगों को सुविधाएं क्या मिलेंगी। तो देखिए, नंबर एक हम बात कर रहे हैं राइट to health में राजस्थान के हर व्यक्ति को बीमारी का डायग्नोसिस, जांच, इलाज, भावी रिजल्ट और संभावित जटिलताओं और एक्सपेक्टेड खर्चों के बारे में अच्छी तरह से जानकारी मिल सके। इसके साथ साथ एक्ट के तहत बनाए गए रूल्स के जरिए आउटडोर पेशेंट, ओपीडी, इंडोर भर्ती पेशेंट, डॉक्टर्स को दिखाना और परामर्श, दवाइयां, डायग्नोसिस, इमरजेंसी ट्रांसपोर्टेशन यानी एम्बुलेंस सुविधा, प्रोसीजर, सर्विसेज, इमरजेंसी ट्रीटमेंट से मिलेगा, ऐसा इसमें प्रावधान किया गया। इसके साथ साथ मरीजों को बीमारी की नेचर, कारण, वास्तविक जांच, केयर, इलाज, रिजल्ट, संभावित जटिलताओं और एक्सपेक्टेड खर्चों के बारे में पूरी जानकारी मिल सकेगी। इसके साथ साथ मरीजों को सभी पब्लिक हेल्थ इंस्टीट्यूट की ओर से उनके मेडिकल केयर लेवल के अनुसार फ्री ट्रीटमेंट दिया जाएगा। फीस या चार्ज के एडवांस पेमेंट के बिना इमरजेंसी कंडीशन के दौरान बिना देरी किए प्राइवेट सर्विस प्रोवाइडर जरूरी इमरजेंसी ट्रीटमेंट फैसिलिटी और इंटेंसिव केयर, इमरजेंसी डिलीवरी और ट्रीटमेंट देंगे, ऐसा भी इसमें प्रावधान किया गया। कोई मेडिको लीगल मामला, देखिए इसको थोड़ा सा समझते हैं। जैसा कि हम थोड़ी देर पहले चर्चा कर रहे थे कि अगर पुलिस एनओसी या पुलिस रिपोर्ट मिलने के आधार पर इलाज में देरी होती थी, इस स्वास्थ्य के अधिकार में ये प्रावधान किया गया है कि पहले जो भी मरीज है उसका आपको इलाज करना होगा दुर्घटना की स्थिति में। तो पुलिस एनओसी या पुलिस रिपोर्ट मिलने के आधार पर इलाज में देरी आपको नहीं करनी है। देखिए, कोई मेडिकल लीगल मामला तो हेल्थ केयर प्रोवाइडर केवल पुलिस की एनओसी या पुलिस रिपोर्ट मिलने के आधार पर इलाज में देरी नहीं करेगा। अच्छा प्रावधान है दोस्तों आम नागरिकों के लिए। मरीज को डॉक्यूमेंट, जांच रिपोर्ट, इलाज की डिटेल और पार्टिकुलर वाइज बिलों तक पहुंच होगी, सभी प्रावधान। सर्जरी, कीमोथेरेपी की पहले से ही सूचना देकर मरीज या उसके परिजनों से सहमति लेनी होगी। इलाज के दौरान सीक्रेसी, मानव गरिमा और गोपनीयता का ख्याल रखा जाएगा। किसी मेल वर्कर की ओर से महिला पेशेंट के फिजिकल टेस्ट के दौरान महिला की उपस्थिति भी जरूरी होगी, ऐसा भी इसमें प्रावधान किया गया। इसके साथ साथ उपलब्ध ऑप्शन ट्रीटमेंट मेथड का सिलेक्शन मरीज कर सकेगा।
हर तरह की सर्विस और फैसिलिटी की रेट और टैक्स के बारे में सूचना पाने का उसे हक मिलेगा। ट्रीटमेंट के दौरान दवा लेने और जांच के सोर्सेज का सिलेक्शन किया जा सकेगा। हेल्थ की कंडीशन के बारे में मरीज को एजुकेट किया जाएगा। सभी गवर्नमेंट और प्राइवेट मेडिकल इंस्टीट्यूट से रेफरल ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा मिलेगी। और इसके साथ साथ डॉक्टर की सलाह के खिलाफ जाकर हॉस्पिटल या ट्रीटमेंट सेंटर छोड़ने वाले मरीज के मामले में इलाज का ब्यौरा प्राप्त किया जा सकेगा। रोड एक्सीडेंट में फ्री ट्रांसपोर्टेशन, फ्री ट्रीटमेंट और फ्री इंश्योरेंस कवर इस्तेमाल होगा। इसके साथ साथ सेकेंड ओपिनियन लेने के लिए पहले से ट्रीटमेंट करने वाले हेल्थ प्रोवाइडर से ट्रीटमेंट डिटेल और इंफॉर्मेशन लेने का अधिकार मिलेगा। राजस्थान सरकार बाउंड होगी कि राइट टू हेल्थ के लिए बजट में उचित प्रोविजन करे, ये सरकार के लिए। इसके साथ साथ सरकार ट्रीटमेंट क्वालिटी और सेफ्टी मैनेजमेंट्स और नॉर्म्स शामिल करेगी। नॉर्म्स, इसमें नॉर्म्स जो है बच्चों को शामिल किए जाएंगे ट्रीटमेंट क्वालिटी। इसके साथ साथ गारंटीड सर्विसेज से कोई भी डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तौर पर इनकार नहीं किया जा सकता। पोषण या न्यूट्रिशन के लिए पर्याप्त और सुरक्षित खाना देने की से साफ पानी पीने, साफ है बच्चों, पीने के पानी की व्यवस्था, हाइजीन के लिए सरकारी डिपार्टमेंट के बीच कोऑर्डिनेशन किया जाएगा। तो ये था बच्चों राइट to health bill और उसमें प्रावधान और आम नागरिकों को उसमें क्या मिलेगा इसके बारे में हमारी चर्चा। देखिए साफ पीने का जो पानी है बच्चों वो भी देखिए आर्टिकल 21 के तहत ही आता है। पर्यावरण का अधिकार, स्वस्थ स्वास्थ्य का अधिकार, स्वच्छ जल का अधिकार, ये सभी के सभी इसके तहत। तो आज की क्लास हमारी जो थी बच्चों वो राइट टू हेल्थ को लेकर के थी, काफ़ी चर्चा का विषय था और हर एक बच्चा जानना चाहता था कि ये राइट to health क्या है। इसको लेकर के हमने इस क्लास में चर्चा की। आप लोगों को ये क्लास कैसी लगी जरूर बताएं। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए।